हे वाईटीपीएस की हलचल, welcome back to the channel. दोस्तों सही सुना आपने, दिल्ली से shimla के बीच में YTBHARAT आपको पहुंचा रहा है एक सौ अस्सी रुपए में। एक ऐसा तरीका मैं बताने वाला हूं जो बहुत ही जबरदस्त है। दोस्तों कई सारे तरीके हैं दिल्ली से shimla जाने का। फ्लाइट से जाएंगे तो आपको चार से पांच हजार पड़ेगा वन साइड का, वॉल्वो से जाएंगे तो आठ सौ से बारह सौ पड़ेगा वन साइड का, अपनी कार से जाएंगे तो आपको कम से कम पांच हजार रुपए करीब पड़ेगा वन साइड का। और अगर आप ट्रेन से जाते हैं तो मेरा तरीका अपना लो ना यार, एक सौ अस्सी रुपए में कोविड नाइनटीन की अभी की सिचुएशन में आज चल रहा है अक्टूबर दो हज़ार बीस, आप पहुंच सकते हैं एक सौ अस्सी रुपए में दिल्ली से shimla. तो दोस्तों कैसे पहुंच सकते हैं सारा तरीका आपको बताऊंगा, कौन-कौन सी ट्रेन लेनी होगी, किस किस स्टेशन पर जाती है, कितने कितने टाइम में आपको दिल्ली से पहले कालका और कालका से shimla पहुंचाया जाएगा। बहुत सारी जानकारियां आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने YTBHARAT चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो, ताकि मेरे पुराने वीडियोस के साथ साथ नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो अगर मेरे अच्छे लगते हो तो लाइक जरूर करना यार, और अगर बेकार लगते हो तो कुछ जरूर comment करके इसको डिसलाइक कर देना। इसके साथ साथ कोई भी आपके सवाल रह जाते हैं तो YTBHARAT पर आप comment करके पूछ सकते हैं। सारे सवालों के जवाब आपको हमेशा से बहुत ही तीव्र गति से दिए जाएंगे। आइए चलते हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन में और जान लेते हैं आपके हर सवाल का जवाब। आइए शुरू करते हैं आज का बहुत ही बहुत ही बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो। चलिए दोस्तों,
तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और आज आपको YTBHARAT चैनल पर सबसे सनसनीखेज इंफॉर्मेशन दी जा रही है लॉकडाउन के बाद की, जिसमें हम बता रहे हैं कि किस तरह से दिल्ली से आप shimla पहुंच सकते हैं केवल एक सौ अस्सी रुपए में। इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर लॉकडाउन से पहले की बात करें तो आप केवल डेढ़ सौ रुपए में पहुंच सकते थे, लेकिन लॉकडाउन के बाद की जो ट्रेन्स की अवेलेबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग अब आपको पे करने पड़ेंगे वन एटी रुपीज। इसके लिए आज इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, एक एक डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जो मैं ट्रेन बताने जा रहा हूं वो दिल्ली की सराय रोहिल्ला से आपको चलेगी। ट्रेन संख्या है वन फोर जीरो नाइन फाइव। इस ट्रेन का नाम है हिमालयन क्वीन, जो सेम आपको कालका से shimla लेकर के जाती है। सेम वही नाम है, बस वो टॉय ट्रेन होती है और ये आपकी एक्सप्रेस ट्रेन है। तो द ट्रेन वन फोर जीरो नाइन फाइव जिसका नाम हिमालयन क्वीन है, सुबह दिल्ली के सराय रोहिल्ला से पांच बजकर के पैंतालीस मिनट पर चलती है। पहला दिन होता है और ठीक ग्यारह बजकर के चालीस मिनट पर उसी दिन पहुंचा देती है आपको कालका रेलवे स्टेशन, जहां से आप आगे पकड़ सकते हैं टॉय ट्रेन। इसको पहुंचने में लगता है पांच घंटे पच्चीस मिनट तक अपने सोर्स से डेस्टिनेशन स्टेशन तक, और टोटल दूरी ये तय करती है तीन सौ पांच किलोमीटर।
आगे जान लेते हैं इस ट्रेन की टोटल चार्ट आप देख रहे हैं सामने, किस तरह से दिल्ली से कालका से एक सौ पंद्रह रुपए में देकर के आप पहुंच सकते हैं। इस ट्रेन का नंबर है one four zero nine five Himalayan Queen express, Delhi Sarai Rohilla से सुबह पाँच बजकर के पैंतीस मिनट पे चलेगी। पाँच घंटे पैंतीस मिनट लेगी कालका पहुंचने में और ठीक ग्यारह बजकर के दस मिनट के आसपास आपको कालका पहुंचा देगी। मंडे से लेकर के सैटरडे संडे भी चल रही है, यानी कि पूरे हफ्ते चलती है। चेयर कार अभी कैंसिल कर दी गई है, केवल आप सेकंड सिटिंग ले सकते हैं, आप बैठ करके जा सकते हैं। केवल मात्र एक सौ पंद्रह रुपए, मतलब one one five rupees you have to pay only, और आप पहुंच जाएंगे न्यू दिल्ली सराय रोहिल्ला से कालका। आ गया ना मजा दोस्तों। अब चलते हैं, आपको बताते हैं कि जो स्टेशन ये कवर करेगी वो स्टेशन कौन-कौन से हैं, उसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी दे रहा हूं। दिल्ली से सराय रोहिल्ला चलेगी पांच बजकर के पैंतीस मिनट पर। उसके बाद सोनीपत इसका दूसरा स्टेशन है जो लगभग दो मिनट बाद आपको ये वहां पे स्टॉपेज देगी। छियालीस किलोमीटर पे स्टेशन है। फिर गन्नौर पहुंचेगी, फिर समालखा पहुंचेगी, पानीपत जंक्शन, घरौंडा पहुंचेगी, करनाल, नीलोखरी, कुरुक्षेत्र, शाहबाद, अंबाला कैंट, चंडीगढ़ और उसके बाद जो उसका लास्ट स्टेशन होने वाला है चंडीगढ़ के बाद चंडी मंदिर, फिर कालका। तो इस तरह से यहाँ पर आप पॉज करके देख सकते हैं। इस इंफॉर्मेशन को मैं आपको देने जा रहा हूं। यहाँ पर आप पॉज कर लीजिए कि कहां से कहां तक ये ट्रेन चल रही है और कितना कितना ये टाइम ले रही है। दिल्ली से चल करके कालका पहुंचने में तीन सौ पांच किलोमीटर इसने तय किए हैं। हर एक स्टेशन से हर एक स्टेशन की दूरी यहाँ पर दी गई है। कितने कितने मिनट का हॉल्ट है। सबसे ज्यादा हॉल्ट है पानीपत पर बीस मिनट का और यहाँ पर उसके बाद चंडीगढ़ पर आठ मिनट का। बाकी कुछ कुछ स्टेशनों पर दो से पांच मिनट के बीच में आपका हॉल्ट आ रहा है। स्टेशन ज्यादा है लेकिन रात में आपको पता नहीं चलेगा और हल्के हल्के जब सुबह खिल जाएगी तो रास्ते का नजारा बहुत ही अद्भुत है, यकीन मान लीजिए। तो एक सौ पंद्रह रुपए में दिल्ली से कालका आप इस तरह से पहुंच जाएंगे। ये सारी जानकारी आप पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। अब आगे चलते हैं, आपको नेक्स्ट बताते हैं कालका पहुंचने के बाद फिर कैसे आप पहुंचेंगे shimla तक। shimla तक पहुंचने के लिए मैं आपको इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं। ये इंफॉर्मेशन आपके सामने आ रही है, how to reach कालका to Shimla in sixty five rupees. हाँ दोस्तों, केवल सिक्सटी फाइव रुपीज, यानी कि एक सौ पंद्रह प्लस सिक्सटी फाइव मतलब वन एट्टी रुपीज। ये ट्रेन है कालका टू shimla ट्रेन कौन सी चल रही है अभी? केवल एक ही ट्रेन चल रही है, हिमालयन क्वीन फेस्टिवल स्पेशल। इस ट्रेन की संख्या है जीरो फाइव जीरो थ्री। दोस्तों ये हिमालयन क्वीन वो वाली हिमालयन क्वीन नहीं है, है तो वह वही ट्रेन, लेकिन इसका नाम बदला है, ट्रेन का नंबर बदला है, क्योंकि ये है फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन।
बारह बजकर के दस मिनट पर चलेगी पुरानी हिमालयन क्वीन के टाइम पर और लगभग आपको सत्रह बजकर के बीस मिनट पे shimla पहुंचा देगी। पांच घंटे दस मिनट लेगी। सेम पुरानी ट्रेन का इसका शेड्यूल है, मंडे से लेकर के संडे तक चलती है, यानी कि पूरे हफ्ते चलती है। और आप इसका ये टिकट ले लीजिएगा सिक्सटी फाइव रुपीज का, क्योंकि आजकल भीड़ भाड़ तो वैसी नहीं, आराम से बैठ करके जाइए नज़ारा लेते वक्त। और ट्रेन इतनी स्लो चलती है कि आप किसी किसी स्टेशन पर तो आप वहां पर आराम से दौड़ करके चढ़ सकते हैं, लेकिन कोशिश मत करिएगा, जब वो खड़ी हो तभी चढ़िएगा। तो इतना सुंदर अद्भुत नज़ारा आप कालका से shimla के रास्ते पर ले पाएंगे केवल सिक्सटी फाइव रुपीज पे करके। और बुकिंग लेना चाहते हैं तो मैं आपको ऑप्शन दे ही रहा हूं यहाँ पर, लेकिन आप इसको बुक करा करके अगर कम दाम में पहुंचना चाहते हैं तो पहुंच सकते हैं। इसके बाद आपको जानकारी देता हूं कि कौन-कौन से स्टेशन ये कवर करने वाले हैं। आपको ये सारा मैं आपको स्क्रीन पर अब बताने जा रहा हूं। हम स्टेशन यहां पर कवर होते हुए देख रहे हैं कालका से लेकर के shimla तक। सबसे पहले कालका, दूसरा कालका के बाद धर्मपुर, फिर कुमारहट्टी, बरोच, सोलान, सलोगरा, कंगाघाट, तारादेवी, जुटोग, समर हिल और लास्ट में है shimla. तो बारह बजकर के दस मिनट पर जो ट्रेन चली थी, लगभग सत्रह बजकर के तीस मिनट पर ये आपको पहुंचा रही है। जीरो से लेकर छियानवे किलोमीटर आपको दिए जा रहे हैं और यहाँ पर आपको हॉल्ट भी बताया जा रहा है कि कौन-कौन से स्टेशन पे कितना कितना मिनट का हॉल्ट है। धर्मपुर पांच मिनट, कुमारहट्टी एक मिनट, बरोच दस मिनट, सलोन दो मिनट, सलोगरा एक मिनट, काना कंडाघाट चार मिनट, तारादेवी एक मिनट, जुटोग एक मिनट, समर हिल सबसे ज्यादा दस मिनट। तो ये पूरी इंफॉर्मेशन को आप पॉज करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको वर्ड की इस फाइल में बताया जो मैंने खुद प्लॉट की है। अभी पूरी इंफॉर्मेशन करंट में अपडेटेड है। अभी आज डेट है उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस और अभी जो लोग जा रहे हैं, मैं खुद इसी से ट्रेन शेड्यूल बना करके जा रहा हूं, कालका से shimla और दिल्ली से कालका। तो सेम शेड्यूल को मैंने आपको आपके सामने ला करके रख दिया है सारा प्लॉटिंग करके। अगर आप भी दिल्ली से shimla जाना चाहते हैं बहुत ही कम दामों में एक सौ अस्सी रुपए में, तो आप इसको फॉलो कर लीजिए। इंफॉर्मेशन अगर अच्छी लग रही है, हमारी मेहनत अगर आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर दो, क्योंकि इसी तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी चैनल पर है और आगे भी मैं इसी तरह की ट्रैवल रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। वीडियो को लाइक करना अगर पसंद आ रहा हो, डिसलाइक करना अगर अच्छा ना लग रहा हो, इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए बने रहिए YTBHARAT चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।